जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण एजुकेशन चैनल पर। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल के माध्यम से भी बहुत ही अच्छे से, बहुत ही जीरो लेवल से BSSC और बिहार दरोगा की तैयारी कराई जा रही है। देखिए, तो अभी के क्लास में हम लोग का है Bihar ssc का जो क्लास है, जो कि इंटर स्तरीय लेवल के लिए वैकेंसी आई हुई है, इसके लिए अभी के क्लास में हम लोग देखेंगे किरण पब्लिकेशन का ये बुक। ठीक है, किरण पब्लिकेशन का ये बुक है, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को बहुत ही अच्छे से पता होगा कि किरण पब्लिकेशन का बुक कितना महत्व रखता है। तो इसका हम लोगों ने अभी तक फोर्थ सेट्स पहले कंप्लीट कर लिया है और सुबह के क्लास में हम लोगों ने देखा कि रुक्मणी पब्लिकेशन का जो BSSC का क्लास कराए हैं, सुबह में भी क्लास अपलोड किया गया है अभी के टाइम में, फिर ये किरण पब्लिकेशन का क्लास अपलोड किया जा रहा है। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जो भी हमारे चैनल पर नए बच्चे आए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर सारा वीडियो अरेंज करके आप लोगों के लिए रखा गया है। जो भी आप पहले का क्लास करना चाहते हैं सारा क्लास आप लोगों को अवेलेबल कराया गया है। उसको जीरो लेवल से देखें, शुरू से वॉच करें और अपनी तैयारी को जीरो लेवल से एक अच्छे स्तर तक लेकर जाएं। तो चलिए अभी के क्लास में हम लोग देखेंगे पांचवा नंबर प्रैक्टिस सेट, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। चलिए, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखिए पहला क्वेश्चन कर रहा है समान अध्ययन से है। ठीक है, पहला जो हमारा है यह पहला क्वेश्चन समान अध्ययन से यहाँ से दिया गया है, पचास क्वेश्चन। आइए इसको पहले चेक करिए। पहला नंबर क्वेश्चन है कि I S W M का अर्थ डैश है। तो I S W M का अर्थ होता है आपका integrate integrated solid waste management. Option number D, option number D right answer. Integrated solid waste management होता है आप लोगों का I S W M का अर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय युवा दिवस किस युवा दिवस किस समय मनाया जाता है, यानी कि किस दिन को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय युवा दिवस जो है वो आप लोगों का बारह जनवरी को मनाया जाता है, इसको याद रखिएगा। बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा हुआ है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, तो बारह जनवरी को मनाया जाता है। Option number D right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक ऊंचाई, सबसे अधिक ऊंचाई किस एयरपोर्ट की है, जो कि समुद्र तल से इतना उसका ऊंचाई है, चौवालीस सौ ग्यारह मीटर ऊंचाई है। तो कौन सा एयरपोर्ट है वो, तो आप लोगों का हो जाएगा इसका कि डायोचेंग येडिंग एयरपोर्ट है। ठीक है, डायोचेंग येडिंग एयरपोर्ट है। Option number A right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अधीन किस जीव का संरक्षण किया जाता है? तो किस जीव का संरक्षण किया जाता है, तो शाही का। Option number A right answer, शाही का। देखिए वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अधीन जो है शाही जीव का संरक्षण किया जाता है। Option number A right answer, शाही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत है। तो इंडिया अर्थात भारत है, किस संविधान में घोषणा की गई है, तो राज्यों के संघ में घोषणा की गई है। Option number A right answer. देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत है, वो कौन सा है, तो राज्यों का संघ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मृदा के कटाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को क्या कहते हैं? तो बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को कहते हैं वनीकरण। Option number D right answer. ठीक है, मृदा के कटाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को हम लोग वनीकरण कहते हैं। Option number D right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य का भाग नहीं है? तो कौन सा क्षेत्र जो है जो कि अशोक के साम्राज्य का भाग नहीं है वो हो जाएगा Madras. Option number C right answer, Madras. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है आपका कि निम्नलिखित में से किस लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई? किस लड़ाई में हुई थी? तो ट्राफलगर की लड़ाई में हुई थी। ठीक है, option number A is the right answer. देखिए ट्राफलगर की लड़ाई में जो है नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई थी। Option number A right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जनसंख्या के अध्ययन को हम लोग जनसांख्यिकी कहते हैं। Option number C right answer, जनसांख्यिकी कहते हैं जनसंख्या के अध्ययन को। चलिए ऑप्शन नंबर सी सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुरेसिक काल का माना गया कि पूरी तरह तैयार वृक्षीय फॉसिल कहाँ पाया गया है? ठीक है, जुरेसिक काल का माना गया कि माना गया पूरी तरह तैयार वृक्षीय फॉसिल कहाँ पाया गया है? तो इसका सही आंसर आप लोग का हो जाएगा Chhattisgarh. Option number two right answer, Chhattisgarh. देखिए जुरेसिक काल का माना गया पूरी तरह तैयार पूरी तरह तैयार वृक्षक फॉसिल जो है वह छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। Option number B right answer, Chhattisgarh. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? ठीक है, तो पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? तो इसका सही आंसर आप लोग का हो जाएगा पादप होते हैं। Option number C right answer, पादप। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति। तो देखिए उपराष्ट्रपति के संबंध में आप लोग बताइए क्या हो जाएगा राइट, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हाँ, उपराष्ट्रपति जो है सांसद नहीं होता है। Option number D right answer, सांसद यानी कि संसद के सदस्य उपराष्ट्रपति नहीं होते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। चलिए next question, government of India act उन्नीस सौ पंचानवे किस पर आधारित था? तो किस पर आधारित था? तो साइमन कमीशन पर आधारित था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो है किस पर आधारित था? साइमन कमीशन पर आधारित था। Option number A right answer. Next question देखिए, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमान पतन कहाँ स्थित है? तो आपका सही आंसर इसका हो जाएगा हैदराबाद में। Option number D right answer. देखिए राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमान जो है वो पतन हैदराबाद में स्थित है। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना किसने की थी? ठीक है, वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर आप लोग का हो जाएगा, देखिए ये दोनों तो नहीं है, सुभाष चंद्र बोस ने भी नहीं किया था, डब्ल्यू सी बनर्जी ने भी नहीं किया था। और आगे देखिए क्या ऑप्शन है, तो चंपा करमन पिल्ले ने किया था। Option number D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान थी। Option number C right answer. Bharat की प्रथम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्तान थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कर रहा है भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र या फिर सेज क्या बढ़ाने के लिए स्थापित किए गए थे? तो क्या बढ़ाने के लिए? तो विदेशी निवेश। Option number B right answer. Bharat में विदेश विशेष सॉरी भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है विदेशी निवेश, ठीक है, विदेशी निवेश बढ़ाने के लिए स्थापित किया गए थे, ठीक है। Option number B right answer, विदेशी निवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब सूर्य डैश के ऊपर होता है तब संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात समान होते हैं, तो कब होते हैं? तो आपका इसका सही आंसर होना चाहिए। अभी जो लग रहा है हमें सुबह के क्लास में ये क्वेश्चन था शायद, भूमध्य रेखा होगा। Option number C right answer, भूमध्य रेखा हो जाएगा। जब सूर्य भूमध्य रेखा के ऊपर होता है तब संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात समान हो जाते हैं। Option number C right answer, भूमध्य रेखा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समांतर समांतर सरकार का गठन जो है कहाँ किया गया था? तो कहाँ पर? तो बलिया में किया गया था। Option number D right answer. Bharat छोड़ो आंदोलन के दौरान समांतर सरकार का गठन कहाँ पर किया गया था? तो बलिया में किया गया था। Option number D right answer. Next question देखिए, घटिया घटिया माल के संबंध में मांग की आय सापेक्षता लोचकेशी कितनी होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप लोग का ऋणात्मक होती है। Option number B right answer. घटिया माल के संबंध में मांग की जो आय होती है वह ऋणात्मक होती है। Option number B right answer. Next question देखिए, सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? तो जो सरगासो समुद्र है यह अटलांटिक महासागर में स्थित है। Option number one is the right answer. Sargasso समुद्र जो है यह अटलांटिक महासागर में स्थित है। ऑप्शन नंबर वन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है किसके द्वारा की जाती है? तो आप सभी को पता होना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, राज्यपाल के द्वारा की जाती है, ठीक है। Option number A right answer. जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है यह राज्यपाल के द्वारा की जाती है। Option number A right answer. Next question, Poona समझौता, पूना समझौता जो कि 1932 में हुआ था, किसके बीच में हुआ था? किसके बीच में हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। Option number B right answer. Poona समझौता 1932 में किसके बीच में हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम विश्व युद्ध में जापान किसकी ओर से लड़ा? प्रथम विश्व युद्ध में जो है जापान किसकी ओर से लड़ा था? तो जापान जो है आप लोग का, देखिए ये दोनों तो नहीं होगा। प्रथम विश्व युद्ध में जापान जो है जर्मनी के खिलाफ यूनाइटेड किंगडम के साथ लड़ा था। इसको थोड़ा छोटा कर लीजिए, आप लोगों को समझ में आए दिखाने के लिए बस, ठीक है। देखिए प्रथम विश्व युद्ध में जापान जो है किसकी ओर से लड़ा? तो जर्मनी के खिलाफ यूनाइटेड किंगडम से के साथ लड़ा था, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है आप लोग का कि योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो योजना आयोग की जो स्थापना है उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। Option number B right answer. Next question देखिए, राजनीति और नीतियों से व्युत्पन्न शब्द जो है इंद्रधनुष गठबंधन शब्द किसने दिया था? तो इंद्रधनुष गठबंधन शब्द जो है यह किसने दिया था? तो आपका सही आंसर हो जाना चाहिए इसका कि बराक ओबामा में दिया था। ठीक है, बराक ओबामा ने दिया था। Option number B right answer हो जाएगा। राजनीति और नीतियों से व्युत्पन्न शब्द जो है इंद्रधनुषी इंद्रधनुषी गठबंधन शब्द जो है बराक ओबामा ने दिया था। Option number B right answer. Next question देखिए, वातावरण वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है वह कौन सी है? तो वह जो है आयन मंडल हो जाएगा। Option number one right answer. वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है वह आयन मंडल है। Option number A right answer. Next question देखिए, चलिए ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? तो कौन लगा सकते हैं? सांसद लगा सकता है। Option number B right answer. मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध जो है यह सांसद लगा सकता है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुरु महाजनपद की राजधानी कौन सी थी? तो कुरु महाजनपद की जो राजधानी है वह इंद्रप्रस्थ थी। Option number B right answer. Kuru महाजनपद की राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। Option number B right answer. Next question देखिए, सिंधु घाटी में खुदाई किए गए निम्न अवशेषों में से कौन सा अवशेष वाणिज्य और आर्थिक विकास को निर्दिष्ट निर्दिष्ट करता है? ठीक है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा मुहरे यानी कि सील्स। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फिर से क्वेश्चन आपका रिपीट कर लीजिए कि सिंधु घाटी में खुदाई किए गए निम्न अवशेषों में से जो है मुहरे मुहरे अवशेष वाणिज्य और आर्थिक विकास को निर्दिष्ट करता है। ठीक है, option number B right answer मुहरे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा वैदिक परंपरा के साहित्य का उदाहरण नहीं है? तो आपका सही आंसर इसका हो जाएगा पुराण। Option number B right answer. देखिए पुराण जो है वह वैदिक परंपरा के साहित्य का उदाहरण नहीं है। Option number B right answer Purana. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है आप लोग का कि बिहार की सीतामढ़ी जिसे सीता जी की जन्म स्थलीय माना जाता है, यह कौन सा मेला आयोजित होता है? यहाँ पर कौन सा मेला आयोजित किया जाता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा विवाह पंचमी मेला। Option number B right answer. देखिए बिहार की सीतामढ़ी जिसे सीता जी का जन्म स्थल माना जाता है, वहां पर विवाह पंचमी मेला जो है आयोजित किया जाता है। Option number C right answer. Next question देखिए, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन कर रहा है किस भारतीय राजा ने सिकंदर का विरोध किया था? तो किस भारतीय राजा ने किया था? तो वो थे Porus. Option number B right answer. Porus भारतीय राजा थे जो कि सिकंदर का विरोध किए थे। Option number B right answer Porus. Next question देखिए, वह नदी जो पश्चिमी घाट घाट से निकल नहीं निकलती है, सॉरी, वह नदी जो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, तो कौन सी नदी है जो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? तो बराक है। Option number B, sorry option number C right answer, Barak जो है जो कि पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। Option number C right answer. Next question देखिए, बिहार राज्य में ऑपरेशन टोडरमल किस लिए चलाया गया था? तो बिहार राज्य में ऑपरेशन टोडरमल जो है भूमि सुधार तथा समुचित भूमि वितरण के लिए हेतु चलाया गया था। Option number one right answer. Bihar राज्य में ऑपरेशन टोडरमल जो है यह भूमि सुधार तथा समुचित भूमि वितरण हेतु जो है चलाया गया था। ऑप्शन नंबर वन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कर रहा है, गया शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो गया जो शहर है वह फल्गु नदी के किनारे स्थित है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो यहाँ पर आंसर नोट करते रहिए, टेलीग्राम से ज्वाइन करिए, फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाएगा, वहाँ पर पीडीएफ लीजिए, फिर से आप लोग प्रैक्टिस सेट मारिए, देखिए तैयारी कितना आप लोगों का मजबूत हो जाता है। एग्जाम आने से पहले एकदम मजबूत तैयारी कर लेना है, ठीक है। देखिए थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन करता, गया शहर जो है किस नदी के किनारे स्थित है? तो फल्गु नदी के किनारे स्थित है। Option number B right answer. Thirty seven number question देख लीजिए, सबसे प्रसिद्ध कुषाण शासक कौन था? तो सबसे प्रसिद्ध जो कुषाण शासक था वह कनिष्क था। Option number C right answer, Kanishka था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पानीपत की पहली लड़ाई किन दो शासकों के बीच लड़ी गई थी? तो पानीपत की पहली लड़ाई जो है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी। Option number B right answer. Panipat की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ी गई थी। Option number B right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कर रहा है, गद्दर पार्टी की स्थापना कब और कहां पर हुई? तो गद्दर पार्टी की जो स्थापना है यह अमेरिका में उन्नीस सौ तेरह में हुई थी। Option number one right answer. Next question देखिए, बिहार के सबसे ऊंची पहाड़ी सोमेश्वर श्रेणी पारसनाथ की ऊंचाई है। तो पारसनाथ की जो ऊंचाई है वह कितनी है? देखिए ये दोनों तो नहीं होगा। आइए, बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी जो कि सोमेश्वर नाथ की पहाड़ी की सबसे ऊंची ऊंचाई क्या होती है? तो आठ सौ तिरानवे पॉइंट फोर मीटर हो जाएगा आप लोग का, सॉरी ये हाँ यही हो जाएगा आठ सौ eight hundred seventy nine point four metre, ठीक है। Option number D right answer eight hundred seventy nine point four metre हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि गांधी जी के विदेशी सा, विदेशी सामानों के बहिष्कार के आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो गांधी जी के विदेशी सामानों के बहिष्कार के आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो आप लोग का सही आंसर होना चाहिए कल्याणकारी, कल्याणकारी राज्य का प्रोत्साहन। Option number one right answer, कल्याणकारी राज्य का प्रोत्साहन। देखिए गांधी जी के विदेशी सामानों के बहिष्कार के आंदोलन का उद्देश्य था कि कल्याणकारी राज्यों का प्रोत्साहन। Option number one right answer. Next question देखिए, निम्न में से कौन सा नेता, निम्न में से कौन सा नेता कांग्रेस के उग्रवादी दल से संबंधित था? तो कौन से नेता था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा कि Aurobindo Ghosh. Option number one right answer, Aurobindo Ghosh. देखिए अरबिंदो घोष जो था वह वह नेता था जो कि कांग्रेस के उग्रवादी दल से शामिल था, इसका संबंधित था, यानी कि शामिल था, संबंध था, एक ही बात है। Option number one right answer Aurobindo Ghosh. Next question देखिए, दूसरी गोलमेज, दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो प्रतिनिधित्व जो है वह एम के गांधी ने किया था। Option number C right answer. दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व जो है यह एम के गांधी ने किया था। Option number C right answer, M K Gandhi. Next question देखिए, पहला राष्ट्रीय मंत्रिमंडल बिहार में संगठित हुआ। तो पहला राष्ट्रीय मंत्रिमंडल जो है बिहार में कब गठित हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1 अप्रैल 1937 को गठित हुआ था। पहला भारतीय मंत्रिमंडल जो है बिहार में कब गठित हुआ था? तो 1 अप्रैल 1937 को गठित हुआ था। Option number 1 right answer. Next question देखिए, बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण कब हुआ था? तो बिहार में प्रथम रेल मार्ग का जो निर्माण है वह सन 1860 से 62 में हुआ था। Option number 1 right answer हो जाएगा आपका, सन 1860 से 62 में हुआ था। ठीक है, बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण 1860 से 62 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस केंद्र शासित देश की न्यूनतम जनसंख्या है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा Lakshadweep. Option number C right answer. देखिए लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश की न्यूनतम जनसंख्या है। Option number C right answer. Next question देखिए, आगे बढ़िए, 47 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ककोलता जलप्रपात निम्न में से किस राज्य में है? ककोलता जलप्रपात जो है यह निम्न में से किस राज्य में है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बिहार राज्य में है। Option number 1 right answer. ये बहुत ही ज्यादा वीवीआई क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा बच्चे, क्योंकि बहुत बार ये क्वेश्चन पूछ चुका है। ककोलता जलप्रपात जो है यह बिहार राज्य में है। Option number 1 right answer. Next question देखिए, बिहार राज्य में लीची अनुसंधान केंद्र की संस्थापना स्थापना जो है की गई है। तो बिहार राज्य में लीची अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है। तो इसका सही आंसर देखिए, आप लोग पहले ऑप्शन देखिए कहाँ पर की गई है, तो बतलाइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा मुसहरी यानी कि मुजफ्फरपुर में की गई है। Option number 1 right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी देशांतर रेखा भारतीय मानक समय को निर्धारित करती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 82 degree, 82.5 degree east. Option number E 4 right answer हो जाएगा। देखिए 82.5 डिग्री ईस्ट जो है देशांतर रेखा भारतीय मानक समय को निर्धारित करती है। Option number 4 right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 50 नंबर क्वेश्चन कर रहा है, प्रो कबड्डी लीग के पहले विजेता कौन थे? तो प्रो कबड्डी लीग के पहले विजेता कौन थे? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा जयपुर पिंक पैंथर थे। Option number 1 right answer. Pro kabaddi league के पहले विजेता कौन थे? जयपुर पिंक पैंथर थे। Option number 1 right answer. Next question देखिए, देखिए यहाँ से आप लोग का सामान्य विज्ञान और गणित का क्वेश्चन चालू हो जाता है। तो हम लोग यहाँ से सामान्य विज्ञान का जितना भी क्वेश्चन है कवर कर लेते हैं, और गणित अभी हमारे चैनल के ऊपर नहीं कराया जा रहा है। गणित देखते हैं, अभी प्रोजेक्टर का कुछ हो नहीं पा रहा है, जैसा होगा हम ऐसा आगे करेंगे, मगर अभी सामान्य विज्ञान को आप लोग कंप्लीट करिए। चलिए देखिए 51 नंबर क्वेश्चन कर रहा है, सेंटीग्रेड तथा सेंटीग्रेड तथा फारेनहाइट तापमान किस अंश पर एक समान होते हैं? तो किस किस पर होते हैं, किस अंश पर होते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा माइनस फोर्टी डिग्री पर। Option number four right answer. Centigrade तथा फारेनहाइट तापमान जो है यह माइनस फोर्टी डिग्री अंश पर एक समान होते हैं। Option number D right answer. Next question देखिए, वह गुण कौन सा है जो प्रकाश तरंग में दिखता है पर ध्वनि तरंग में नहीं दिखता है? तो वह कौन सा गुण है? तो आपका हो जाएगा ध्रुवण। Option number C right answer. वह गुण जो है ध्रुवण गुण जो है जो प्रकाश तरंग में दिखता है पर ध्वनि तरंग में नहीं दिखता है। Option number C right answer. Next question देखिए, माइक्रो, माइक्रोफोन एक उपकरण है जो कि रूपांतरित करता है। तो माइक्रोफोन एक उपकरण है जो रूपांतरित करता है, वो हो जाएगा ध्वनि सिग्नल को धारा सिग्नल में करता है। Option number one right answer. ध्वनि सिग्नल को धारा सिग्नल में जो है माइक्रोफोन का एक उदाहरण हो जाएगा। Option number one right answer. Next question देखिए, 54 नंबर क्वेश्चन कर रहा है, किस सिग्नल के तरंग रूप का अध्ययन जो है किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, किसी सिग्नल के तरंग रूप का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? तो स्वरमापी यानी कि सोनोमीटर के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर फोर में दिया गया है, देखिए ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा इसका, स्वरमापी यानी कि sonometer. Option number four right answer. देखिए सोनोमीटर सिग्नल के तरंग रूप पर अध्ययन जो है किसी सिग्नल सॉरी किसी सिग्नल के तरंग रूप का जो अध्ययन है यह सोनोमीटर, सोनोमीटर के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर वन फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति किस आवर्ती सीमा में होती है? तो किस आवर्ती सीमा में होती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक। ठीक है, option number four right answer हो जाएगा। ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक जो है मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय विकिरण के लिए उसके बढ़े बढ़ते हुए तरंग दैर्ध्य के क्रम में सही विन्यास बताइए। ठीक है, तो चलिए इसका सही बताना है, सही विन्यास क्या हो जाएगा आप लोग का? तो देखिए इसमें से आपका सही विन्यास हो जाएगा एक्स किरणें, ठीक है, एक्स किरणें और रक्त, दृश्य, सूक्ष्म और तरंग। Option number four right answer हो जाएगा उसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पदार्थ की तरंगें किस प्रकार की होती हैं? तो पदार्थ की जो तरंगें हैं यह किस प्रकार की होती है? तो दे ब्रांगली तरंगे। ठीक है, option number one right answer. पदार्थ की तरंगे जो है यह दे ब्रांगली तरंग प्रकार की होती है। Option number one right answer हो जाएगा। Next question 58 number question कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शैवाल के तीन प्रमुख वर्गों में से नहीं है? तो कौन जो है शैवाल के तीन वर्गों, तीन प्रमुख वर्गों में से नहीं है? तो हो जाएगा gymnosperm. Option number four right answer. Gymnosperm जो है यह शैवाल के तीन प्रमुख वर्गों में से नहीं है। Option number four right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन जलने में सहायक है? तो कौन जो है जो कि जलने में सहायक होता है? तो oxygen. Option number one right answer, oxygen जो है यह जलने में सहायक होता है। Option number one right answer. Next question देखिए, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि मार्स गैस है, तो मार्स गैस क्या है? तो आप लोग का सही आंसर हो जाएगा मीथेन है। Option number C right answer. Next question, Baeyer का अभिक्रमक क्या होता है? तो बेयर का अभिक्रमक जो है यह क्या होता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा क्षारीय potassium permanganate. Option number one right answer. Baeyer का जो अभिक्रमक है क्षारीय, क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट होता है। Option number one right answer. Next question देखिए, कि अमोनियम सल्फेट में मौजूद नाइट्रोजन का प्रतिशत है, तो अमोनियम सल्फेट में मौजूद नाइट्रोजन का प्रतिशत क्या हो जाएगा? तो 27% हो जाएगा। Option number 1 right answer. देखिए अमोनियम सल्फेट में मौजूद नाइट्रोजन का प्रतिशत 27% होता है। Option number 1 right answer. Next question देखिए, उच्च तापमान की सहायता के लिए, उच्च तापमान की सहायता के लिए अंतरिक्ष यान में निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो टीआई का प्रयोग किया जाता है। Option number B right answer, TI का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? तो किसकी मौजूदगी में? तो hydrogen sulphide. Option number B right answer. पीतल जो है हाइड्रोजन सल्फाइड के हाइड्रोजन सल्फाइड के मौजूदगी में जो है तिरंग निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है, ठीक है। पीतल हाइड्रोजन सल्फाइड मौजूदगी, ठीक है, मौजूदगी होगा यहाँ पर, मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है। Option number B right answer, hydrogen sulphide. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वायु की क्वालिटी को बिगाड़ने के लिए जिम्मेदार कण जिनके कारण महत्वपूर्ण शिरांगों को क्षति पहुंचती है, ठीक है, उसका वर्णन किस रूप में किया जाता है? तो उसका वर्णन जो है वो किस रूप में किया जाता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 2.5 पीएम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा 2.5। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिकी उत्पादक कौन होते हैं? तो पारिस्थितिकी प्रणाली में जो है प्राथमिकी उत्पादक कौन होते हैं? तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा पादप होते हैं। Option number C right answer. ये हम शायद अभी क्वेश्चन ऊपर बताए हैं ना, पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिकी उत्पादक कौन होते हैं? तो पादप होते हैं, ठीक है, पादप। Option number C right answer. Next question देखिए, भूमिगत जल के प्रभाव के साथ नीचे की ओर नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? तो भूमिगत जल के प्रभाव के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा निक्षालक कहते हैं। Option number one right answer, निक्षालक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीन हाउस गैसों का अवधारणा किसकी थी? तो यह जो है अवधारणा किसकी थी? तो जोसेफ फ्यूरियर की थी। Option number one right answer. Green house गैसों की अवधारणा जो है यह जोसेफ फ्यूरियर की थी। Option number one right answer. Next question, प्रदूषित वातावरण से छोड़े गए विविक्त पदार्थ को प्रायः किस प्रक्रिया के दौरान फिल्टर किया जाता है? तो किस प्रक्रिया के दौरान इसे फिल्टर किया जाता है? तो छींकने के दौरान। Option number B right answer. प्रदूषित वातावरण से छोड़े गए विविक्त पदार्थ को जो है पुनः यानी कि प्रायः छींकने, ठीक है, छींकने के दौरान जो है फिल्टर किया जाता है। Option number B right answer, ठीक है, छींकने के दौरान किया जाता है। चलिए आगे देखिए, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से क्या डालने से क्या डालने से मच्छरों को नियंत्रित करने में सहायता मिलती है? तो क्या डाला जाता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा गेम्बूसिया फिश, ठीक है, option number four right answer. Gambusia fish को, गोम्बुसिया गोम्बुसिया फिश को तालाबों और कुओं में डाला जाता है ताकि उसमें मच्छर का जो है नियंत्रण कम हो जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उसे वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? तो उसे वैज्ञानिकों ने ठोस नाम दिया है। Option number one right answer हो जाएगा। देखिए उसे वैज्ञानिकों ने, नहीं नहीं ठोस नहीं, जहां तक मालूम है द्रव हो जाना चाहिए आप लोगों का, मैटर होना चाहिए, ठीक है। Option number B right answer हो जाएगा। देखिए वन नहीं होगा, गलत है। देखिए इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उसे वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? तो मैटर। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह है, तो हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह क्या है? शुक्र है। Option number one right answer शुक्र है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन आप लोग का क्या कर रहा है, इसको थोड़ा जूम इन करिए तब समझ में आएगा। हाँ देखिए सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि सौर मंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह क्या है? तो सौर मंडल का जो सबसे अधिक गर्म ग्रह है वो कौन सा है? तो वो ग्रह शुक्र है। Option number one right answer. सौर मंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह कौन है? शुक्र है। Option number one right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी फोर नंबर, मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी है, तो मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो उर्वस्थि है। Option number C right answer. बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कि कोडांतरक, कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्न में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा कोडांतरण से मशीन तक। Option number B right answer. देखिए कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह जो है कोडांतरण के मशीन तक एक प्रोग्राम का रूपांतरण है। Option number B right answer. देखिए चलिए तो साथियों यही था हम लोग का आज का सेशन प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। जानते हैं साथियों, अब बता रहे हैं अब आपको कि क्यों अभी बीच में कुछ कुछ खराब होने का कारण है। आप लोगों को गाने, ये जो वीडियो है इसके पीछे थोड़े थोड़े गाने का आवाज़ सुनाई देता होगा। हमारे आसपास के कुछ लोग हैं जो कि हम जब क्लास लेना स्टार्ट करते हैं तो जानबूझ करके इसी टाइम पर वो लोग गाने चला देते हैं ताकि हम क्लास ना ले पाए। तो ऐसे ऐसे भी लोग बहुत सारे होते हैं, मगर फिर भी चलिए इन सब निगेटिविटी को साइड में हटाते हुए अपने कोशिश को आगे जारी रखते हैं और आप लोग अपने तैयारी को आगे ऐसे ही जारी रखिएगा। बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएंगे मगर सभी को साइड में करते हुए अपने कोशिश को जारी रखिएगा। आप लोग का जॉब पक्का होगा, आप लोग ध्यान में रखिएगा। बस तैयारी आप लोग अपने अच्छे से एकदम जीरो लेवल से करिए और एकदम तैयारी मजबूत बनाकर रखिएगा, ठीक है, तभी जाकर आप लोग का एग्जाम निकल पाएगा, ठीक है। तो चलिए यही था हम लोग का आज का सेशन प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, साथियों के पास, थोड़ा सा हमें भी सपोर्ट करिए साथियों। आप लोग बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं, मगर थोड़ा सा और भी कोशिश करिए और आप लोग भी अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे से जीरो लेवल से एक अच्छे स्तर पर लेकर जाइए। तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।